हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। इस वाले वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं Activity ratio. इससे पहले हम दो रेशियो पढ़ चुके हैं, लिक्विडिटी और सॉल्वेंसी। उनके बहुत सारे numericals भी सॉल्व कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले उन्हें जाकर देख लीजिएगा, फिर देन हमारे Activity ratio वाली वीडियो पे आइएगा, इस वाली वीडियो पे। अगर आपने वो नहीं देखी है तो उनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हाँ यार, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो पढ़ते हैं, देखिए Activity ratio. Activity ratio देखिए क्या बताता है। Activity ratio हमें ये बताता है कि Activity ratio को परफॉर्मेंस और टर्नओवर रेशियो भी बोलते हैं। ये बात ध्यान रखना, Activity ratio को परफॉर्मेंस और टर्नओवर रेशियो भी बोलते हैं। ये ये बताता है कि रिसोर्सेस का एंटरप्राइज ने कितने अच्छे से यूज करा गया है। ये ये बताता है कि रिसोर्सेज जो है एंटरप्राइज के अंदर, एंटरप्राइज ने उसे कितने अच्छे से यूज करा गया है। ये रेशियो हमें ये बताता है। या फिर ये रेशियो हमें इफेक्टिवनेस बताता है कि जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं एंटरप्राइज के अंदर, उसका कितना इफेक्टिवली यूज करा है एंटरप्राइज ने। ये रेशियो कौन बताता है? Activity ratio बताता है। Activity ratio के अंदर आपके चार रेशियो आ जाते हैं। एक आ जाता है inventory turnover ratio, दूसरा ट्रेड रिसीवेबल, तीसरा ट्रेड पेबल और चौथा आता है वर्किंग कैपिटल। <clears throat> तो इन्हें क्या है, एक एक करके सारे रेशियो ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं inventory turnover ratio. Inventory turnover ratio देखिए क्या होता है। Inventory turnover ratio आपका रिलेशनशिप बताता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और एवरेज इन्वेंट्री के बीच में एक पीरियड के दौरान, ठीक है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को cost of revenue from operation भी आप बोल सकते हो, ठीक है। Cost from revenue from operation भी आप बोल सकते हो, इसे लिख लेना, मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है बट आप लिख लेना, ठीक है। Cost of revenue from operation या फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एक ही बात है। तो इन कि, किन के बीच में रिलेशनशिप बताता है? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड और एवरेज इन्वेंट्री के बीच में रिलेशनशिप बताता है। इसका फॉर्मूला क्या है? देखिए, inventory turnover ratio है तो सबसे पहले आएगा cost of revenue from operation upon average inventory. Cost of revenue from operation ऊपर आएगा और एवरेज इन्वेंट्री नीचे आएगा फॉर्मूले में, ठीक है। इसके बाद कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कैसे निकालते हैं हम क्वेश्चन में? कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू या फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने के लिए तीन तरीके से निकाला जा सकता है ये। या तो आप रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन होगा, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में से ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर दीजिए। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में से क्या कर दीजिए? ग्रॉस प्रॉफिट माइनस कर दीजिए, ठीक है। अभी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी बताता हूँ कैसे निकालते हैं, फिर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकालते हैं वो भी नीचे लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। दूसरा, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आप ग्रॉस लॉस प्लस कर दीजिए। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में क्या कर दीजिए? ग्रॉस लॉस प्लस कर दीजिए, तो भी आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा। या फिर तीसरा, अब और मतलब क्या, जैसे आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे ना, ट्रेडिंग अकाउंट में आपको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकलता था। इलेवंथ क्लास याद करिए, इलेवंथ क्लास में अगर आपने पढ़ा होगा ढंग से तो उसमें आ जाएगा। तो आपने क्या करना है, मैंने क्लोजिंग इन्वेंट्री पहले लिख दिया, वरना आपने क्या करना है, closing opening inventory plus net purchase. Net purchase मतलब क्या होता है, परचेज माइनस परचेज रिटर्न, ठीक है, परचेज माइनस परचेज रिटर्न करेंगे तो उससे आ जाएगा नेट परचेज। और डायरेक्ट एक्सपेंसेस प्लस कर देंगे और क्लोजिंग इन्वेंट्री उसमें से माइनस कर देंगे तो आपका क्या निकल कर आ जाएगा, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाएगा। आप फॉर्मूला इसी तरीके से लिखिएगा, मैंने थोड़ी गड़बड़ कर दी थी इस वजह से मैं दोबारा नहीं लिखना चाह रहा था, तो मैंने यहीं पे से एडजस्ट कर दिया। Opening inventory plus net purchase, या फिर नेट परचेज ना लिखकर आप क्या लिख लेना, परचेज माइनस परचेज रिटर्न और प्लस डायरेक्ट एक्सपेंसेस और माइनस कर देना क्लोजिंग इन्वेंट्री, तो आपका क्या निकल कर आ जाएगा, close ओ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकल कर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद एवरेज इन्वेंट्री निकालने के लिए तो मुझे लगता है आपको बताने की कोई जरूरत नहीं है, opening plus closing inventory upon two कर दोगे तो आपका क्या निकल कर आ जाएगा, एवरेज इन्वेंट्री निकल कर आ जाएगा। इसके बाद देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में क्या है, cost of revenue from operation given है, या फिर इसे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी बोलते हैं। दूसरा है ओपनिंग इन्वेंट्री और तीसरा है क्लोजिंग इन्वेंट्री। बहुत ईजी है, फॉर्मूला लगाओ, inventory turnover ratio का फॉर्मूला लगाओ। क्या होता है, cost of revenue upon average inventory. Cost of revenue कितना गिवन है, दस लाख गिवन है आपका। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कितना गिवन है, दस लाख गिवन है। और एवरेज इन्वेंट्री कितना है, तीन और दो पांच लाख डिवाइडेड बाय दो, तो ये कितना आ जाएगा, ढाई लाख। ये ऐसे हुआ होगा दो लाख, ठीक है, प्लस तीन लाख और दो लाख प्लस तीन लाख डिवाइडेड बाय टू, तो ये कितना आ जाएगा, ढाई लाख आ जाएगा। इसे डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, फोर टाइम्स। कितना आ जाएगा, फोर टाइम्स इसका। और जो ये रेशियो निकलता है ये टाइम्स में निकलता है, ये बात आपने ध्यान रखनी है। जो रेशियो निकलता है आपका कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू, क्या कहते हैं, inventory turnover ratio का, ठीक है, ये किसमें निकलता है, टाइम्स में निकलता है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आ जाता है। सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या क्या लिखा हुआ है। एक और चीज मैं इससे पहले बता देता हूँ, इस क्वेश्चन से पहले, अगर क्वेश्चन में ना, अगर क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड नहीं गिवन है या फिर cost of revenue from operation given नहीं है और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिवन है, यहाँ पर मैं बता देता हूँ एक चीज पहले आपको। जैसे मैंने आपको अभी इससे पहले बताया, cost of revenue, cost of revenue from operation, ठीक है, ऑपरेशन ये है, और कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड एक ही बात है, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड एक ही बात है। अगर ये नहीं गिवन है, ये क्वेश्चन में गिवन नहीं है, और क्वेश्चन में क्या गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिवन है। क्या गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिवन है, तो आप फॉर्मूले में कैलकुलेट करने के लिए इसे यूज कर लेंगे। मतलब ये गिवन नहीं है, इन दोनों में से कोई भी चीज़ गिवन नहीं है और आपको ये गिवन है तो आप फॉर्मूला में यू मतलब फॉर्मूला निकालने के लिए इसे यूज कर लेंगे। बट अगर ये भी गिवन है और ये भी गिवन है तो आप हमेशा इसको लेंगे। आप हमेशा किसको लेंगे? इसको लेंगे, ये बात ध्यान रखना है। मतलब आप फॉर्मूले में हमेशा इसको लगाएंगे अगर दोनों चीज़ें गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी गिवन है और cost from, cost of revenue from operation भी गिवन है, ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये रहा, सेकंड यहीं पे सॉल्व कर लेते हैं इसे। सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या है, ओपनिंग इन्वेंट्री गिवन है, परचेज गिवन है, कैरेज इनवर्ड गिवन है, क्लोजिंग इन्वेंट्री गिवन है, वेजेस और फ्राइट आउटवर्ड गिवन है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको क्वेश्चन में गिवन है। अब आपने क्या निकाल लेना है, आंसर निकाल लेना है, ठीक है। तो एवरेज इन्वेंट्री तो आप निकाल ही लेंगे, ओपनिंग इन्वेंट्री और closing inventory divided thirty nine divided by two कर देंगे तो उन्नीस पाँच सौ आ जाएगा आपका, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, cost of revenue from operation निकालना है। Inventory turnover ratio cost of revenue from operation निकालना है, ठीक है। ये कैसे निकालेंगे हम, cost of revenue from operation निकालने के लिए ओपनिंग इन्वेंट्री, ओपनिंग इन्वेंट्री कितना है तीस हजार, प्लस परचेज, परचेज कितना है सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ठीक है, plus direct expenses. Direct expenses देखिए क्या क्या गिवन है, कैरेज इनवर्ड डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया और वेजेस, मतलब कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस वो एक्सपेंसेस होते हैं जो आपको प्रोडक्ट को बनाने के लिए यूज करे जाते हैं। कैरेज इनवर्ड आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस में आता है, कैरेज आउटवर्ड आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होता है, वो आपका काउंट नहीं होगा, ये बात आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। कैरेज इनवर्ड लेना है, आउटवर्ड नहीं लेना है, ये बात ध्यान रखनी है। कैरेज इनवर्ड लेना है, कैरेज आउटवर्ड नहीं लेना है। तो तीन और चार ये हो जाएगा सात हजार पाँच सौ, ये कितना हो जाएगा सात हजार पाँच सौ, और इसमें से माइनस कर देना है हमें क्लोजिंग इन्वेंट्री। क्लोजिंग इन्वेंट्री कितना है नौ हजार, ठीक है। मैंने जैसा आपको बताया था ओपनिंग स्टॉक प्लस फॉर्मूला लिखाया था ना मैंने आपको यहाँ पर, अभी फॉर्मूला आपको मैंने पूरा लिखाया था कि ये देखिए opening opening inventory plus net purchase plus direct expenses minus closing inventory. तो इससे क्या निकल कर आ जाएगा आपका, इससे निकल कर आ जाएगा आपका cost of revenue from operation. तो तीस सिक्सटी नाइन ये हो जाएगा आपका टोटल, ठीक है। ये निकल कर आएगा आपका लास्ट में नाइन्टी सेवन फाइव हंड्रेड, कितना आएगा नाइन्टी सेवन फाइव हंड्रेड निकल कर आएगा ये आपका, ठीक है। इसके बाद आपका एवरेज इन्वेंट्री मैंने बताया था, ओपनिंग इन्वेंट्री और closing inventory thirty nine divided by two कर दिया था हमने, thirty nine thousand divided by two करा था तो ये आ गया था उन्नीस पाँच सौ। तो बस फॉर्मूला क्या होता है आईटीआर का, inventory turnover ratio का, cost of revenue अपॉन एवरेज इन्वेंट्री उन्नीस पाँच सौ। तो ये कितना निकल कर आ जाएगा आपका? फाइव टाइम्स निकल कर आंसर आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा? फाइव टाइम्स निकल कर आंसर आ जाएगा आपका। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि मैं आपको बताता ही हूँ, हर वीडियो का आपका मैं देता ही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका क्या है, ये होमवर्क है आपके लिए। क्या है? होमवर्क है, ठीक है। इसका आंसर आपने नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कर कर बताना है। ये घबराइएगा मत यार कि मेरा आंसर गलत आ जाएगा, बेइज्जती हो जाएगी, आजकल यार टर्म बहुत यूज होता है, तो ऐसा नहीं है। याद रखना कि ये एक वो था, क्या कहते हैं, डायलॉग था, किसमें, सुल्तान में था शायद, कभी कभार इज्जत कमाने खातर बेइज्जती करानी जरूरी है, तो वाला डायलॉग था ना इसमें, तो वो ध्यान रखना कि गलतियाँ याद रहती है हमें, गलतियों से इंसान सीखता है तो गलतियाँ याद रहती है, ठीक है। इसके बाद चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। इसके बाद क्या चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। फोर्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसको सॉल्व करते हैं। ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए इसमें ओपनिंग इन्वेंट्री गिवन है, परचेज गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिवन है और gross profit on sales given है। यहां पर ये क्वेश्चन आ सकता है पेपर में, ये बात ध्यान रखिएगा, इसके चांसेस बहुत हैं कि ये वाला क्वेश्चन आपके पेपर में वो दे दे। अब आपको इस क्वेश्चन में क्लोजिंग इन्वेंट्री भी निकालना है, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या निकालना है, क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालना है और एवरेज इन्वेंट्री भी निकालना है उसके बाद, ठीक है। क्लोजिंग आ जाएगा तो एवरेज तो कोई दिक्कत नहीं है। आप सबसे पहले देखिए क्या रखेंगे कि अगर ग्रॉस प्रॉफिट सेल्स पे गिवन है, यहां पर मेरी बात सुन लीजिएगा, अगर ग्रॉस प्रॉफिट किस पे गिवन है, सेल्स पे गिवन है, तो आप डायरेक्ट परसेंटेज निकाल देंगे। जैसे कोई भी फिगर है, एक लाख प्रॉफिट है आपका, तो उसका क्या निकाल देंगे, डायरेक्ट पच्चीस अपॉन हंड्रेड कर देंगे। अगर सेल्स पर गिवन है तो, ठीक है, सेल्स पर गिवन है तो डायरेक्ट परसेंटेज निकालेंगे पच्चीस परसेंट। जैसे इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना गिवन है, दो तीन लाख बीस हजार गिवन है। क्या गिवन है, तीन लाख बीस हजार गिवन है। <clears throat> तो आप क्या करेंगे, सीधा क्या निकालेंगे, आपका फॉर्मूला क्या होता है कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू का, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू का फॉर्मूला होता है आपका, ठीक है। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू का क्या होता है फॉर्मूला, मैंने आपको बताया था। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू का एक फॉर्मूला होता है ना, क्या होता है, revenue from operation minus gross profit, revenue from operation minus gross profit formula होता है, ठीक है। Revenue from operation minus gross profit formula होता है। अब रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है, तो कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका कि revenue from operation minus gross profit. ये फॉर्मूला रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना गिवन है, तीन लाख बीस हजार गिवन है, और ग्रॉस प्रॉफिट कितना बोला हुआ है, सेल्स पे बोला हुआ है, तो ध्यान रखना तीन लाख बीस हजार का पच्चीस परसेंट निकालना है, डायरेक्ट पच्चीस परसेंट निकालोगे ये आ जाएगा आपका साठ हजार, कितना आ जाएगा, ओ सॉरी अस्सी हजार आ जाएगा, कितना आ जाएगा ये अस्सी हजार आ जाएगा। तो तीन लाख बीस में से माइनस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा दो लाख चालीस हजार। तो दो लाख चालीस हजार क्या आ जाएगा आपका, दो लाख चालीस हजार क्या निकल कर आ जाएगा आपका cost of revenue, cost of revenue निकल कर आ जाएगा। इसके बाद क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालना है। क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ओपनिंग इन्वेंट्री, ठीक है, opening inventory plus purchase ठीक है, और minus cost of revenue, cost of revenue from operation, cost of revenue from operation याद करना आप, cost of revenue from operation, cost of revenue from operation के आप कैसे निकालोगे आप cost of revenue from operation आपका यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। ओपनिंग इन्वेंट्री आपको क्वेश्चन में गिवन है, परचेज गिवन है और कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू गिवन है, ठीक है, cost of revenue from operation भी गिवन है। तो ओपनिंग इन्वेंट्री कितनी थी आपके क्वेश्चन में, उनतीस हजार, ठीक है, और परचेज कितना था, दो लाख बयालीस हजार गिवन है, two lakh forty two thousand given है, और माइनस कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कितना निकाला, दो लाख चालीस हजार, तो ये कितना आ जाएगा आपका, इकतीस हजार आ जाएगा। इकतीस हजार क्या आ जाएगा, क्लोजिंग इन्वेंट्री आ जाएगा, क्लोजिंग इन्वेंट्री आ जाएगा आपका इकतीस हजार। अब आपके पास में ओपनिंग भी गिवन है और क्लोजिंग भी गिवन है, एवरेज इन्वेंट्री निकाल लेंगे, इकतीस और उनतीस को मिला के इसी के पीछे कर देता हूँ, इकतीस हजार और उनतीस हजार को डिवाइडेड प्लस करके डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका, तीस हजार निकल कर आ जाएगा एवरेज इन्वेंट्री। अब क्वेश्चन में आपके पास में सारी चीजें हो गई, आपके पास में क्या हो गया, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू भी हो गया और एवरेज इन्वेंट्री भी निकल गई आपकी। कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कितना निकला था, दो लाख चालीस हजार, और एवरेज इन्वेंट्री कितना है, तीस हजार। तो आपका आंसर कितना निकल कर आ जाएगा, डिवाइड करेंगे एट टाइम्स इसका आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा, मैंने दोबारा बता रहा हूं, अगर अभी एक क्वेश्चन आपको कॉस्ट वाला भी कराऊंगा ताकि आपको सारे क्लियरिटी हो जाए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहे। सेल्स पे बोलेगा तो डायरेक्ट परसेंटेज निकालना है, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, जितना भी परसेंटेज बोलेगा वो आपको इतना परसेंट दे रखा है, पंद्रह परसेंट है तो पंद्रह अपॉन सौ कर दोगे, ठीक है। अगर कॉस्ट पे लिया रहेगा तो कॉस्ट पे भी बताता हूँ कैसे लिखेंगे। अब देखो पांचवा जो क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, पांचवें क्वेश्चन में क्या है, पांचवें क्वेश्चन में आपको गिवन है gross profit twenty five percent on cost. Gross profit क्या गिवन है, twenty five percent on cost given है। अब इस वाले केस में हम क्या करेंगे, इस वाले केस में आपको याद रखना है क्या करना है। अब देखो ओपनिंग गिवन है, क्लोजिंग गिवन है, तो आपका एवरेज इन्वेंट्री तो आ गया, बस आपको क्या लिखना है, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू। अब देखो आप एक चीज बोलोगे कि सर आपने पीछे वाली वीडियो में बताया कि रेवेन्यू फ्रॉम अगर ऑपरेशन गिवन होगा तो आप फॉर्मूले में उसे यूज कर लेंगे, बट आप फॉर्मूले में उसे तब यूज करेंगे जब आगे कोई इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं हो। अगर ये यूं गिवन होता तो आप रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को ही आप क्या मान लेते, कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू मान लेते और क्वेश्चन सॉल्व कर देते। बट अगर ग्रॉस प्रॉफिट भी गिवन है तो आपको पूरा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, जो मैंने आपको इससे पहले बताए हैं। ये तीन चीज बताई थी ना फॉर्मूले की, कि revenue from operation minus gross profit use करना पड़ेगा अगर आपको ग्रॉस प्रॉफिट भी क्वेश्चन में गिवन है, आप उसे इग्नोर नहीं कर सकते। तो इसके बाद चलते हैं कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू कैसे निकालेंगे। अब याद रखिएगा अगर ग्रॉस प्रॉफिट कॉस्ट पे होगा, क्या होगा, ग्रॉस प्रॉफिट कॉस्ट पे होगा, तो आपने क्या करना है, हंड्रेड में जब आप डिवाइड करते हैं, मैंने क्या बताया था, पच्चीस परसेंट निकालोगे तो हंड्रेड में प्लस कर देना जितना भी परसेंटेज होगा, ठीक है।
कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू निकालने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मैंने बताया था कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू में आप क्या निकालते हैं, revenue from operation minus gross profit करते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना है, तीन लाख है, ठीक है। और ग्रॉस प्रॉफिट में अब निकालने के लिए देखिए ग्रॉस प्रॉफिट ऑन कॉस्ट बोला है, ग्रॉस प्रॉफिट क्या बोला है, ऑन कॉस्ट। कॉस्ट में क्या होता है, जितना भी परसेंटेज होता है वो हंड्रेड में प्लस कर देते हैं, वो क्या कर देते हैं, हंड्रेड में प्लस कर देते हैं। तो तीन लाख का क्या करेंगे हम, पच्चीस अपॉन एक सौ पच्चीस कर देंगे, ठीक है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा और फाइव सिक्स जा, तो ये कितना आ जाएगा, साठ हजार आ जाएगा। समझ में आया? कॉस्ट बोलेगा तो नीचे हंड्रेड में उतना प्लस कर देना, फिर डिवाइड करना। और सेल्स बोलेगा तो डायरेक्ट परसेंटेज निकाल देना। सेल्स बोलेगा तो पच्चीस अपॉन सौ कर देते बस आप। अगर सेल्स पे होता ना ये ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन कॉस्ट बोला है तो कॉस्ट में क्या करेंगे, हंड्रेड प्लस पच्चीस कर देंगे, या फिर जितना भी परसेंटेज गिवन होगा वो कर देंगे, ठीक है। अगर कॉस्ट पे होगा तो ठीक है, कॉस्ट पे होगा। अगर सेल्स पे होगा तो डायरेक्ट परसेंटेज निकाल देना और कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो इसमें भी क्या होगा, तीस लाख में से साठ हजार माइनस करा तो दो लाख चालीस हजार क्या आ गया हमारा, दो लाख चालीस हजार आ गया कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू। और एवरेज इन्वेंट्री उनतीस और ये हो जाएगा तीस हजार, तो दो लाख उनतीस एवरेज इन्वेंट्री निकालने के लिए उनतीस और इकतीस अभी पीछे प्लस ही करके देखा था ना हमने, तो ये कितना आया था, तीस हजार आया था। तो दो लाख चालीस हजार को तीस से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा ये आपका आंसर, ये आ जाएगा आपका एट टाइम्स, ये क्या आ जाएगा, एट टाइम्स आंसर आ जाएगा आपका। होप आपको वीडियो में सारे टॉपिक सारे पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अगर कुछ पॉइंट समझ में नहीं आया है, ठीक है, तो आप प्लीज़ वो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ, वहाँ पर आपका रिप्लाई कर दूंगा। इस वाली वीडियो के लिए इतना ही है। हाँ यार, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, ठीक है, ताकि और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर देना इस वीडियो को। इस वाली वीडियो के लिए इतना ही है, थैंक यू.